जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो उन गर्भवती महिलाओं के लिए है जिनकी डिलीवरी होने वाली है। दोस्तों 2022 में आठ भाग्यशाली राशियाँ ऐसी हैं जिनको पुत्र प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। अगर आपकी इन महीनों में डिलीवरी होने वाली है तो आपको बहुत अधिक चांसेस हैं कि आपको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों, ये हम नहीं कह रहे, ये ज्योतिष शास्त्र के अनुसार है। और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार देखिए, आठ भाग्यशाली राशियाँ ऐसी हैं जिनको संतान होना निश्चित है। अगर इन राशि की जो महिलाएँ हैं, जो गर्भवती हैं, इन महीनों में उनकी डिलीवरी है तो उनको बहुत अधिक चांसेस है कि उनको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों, ये जो हम आपको जानकारी दे रहे हैं ये लग्न की राशि पर आधारित है, तो आप अपने लग्न की राशि से अपना राशिफल अवश्य देखें। अगर आप गर्भवती हैं तो आप खुश हो जाइए कि इन महीनों में अगर आपकी डिलीवरी होने वाली है तो आपको बहुत अधिक चांसेस हैं कि आपको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों, उन आठ भाग्यशाली राशियों की जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। 2022 में देखिए आठ भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं जिनको संतान होना निश्चित है, मतलब इनको संतान सुख तो अवश्य मिलेगा। अगर ये राशि वाले संतान के लिए प्लानिंग कर रहे हैं तो इन महीनों में अगर आप प्लानिंग करते हैं तो आपको बहुत अधिक चांसेस हैं कि आपको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। साथ ही इस राशि की जो जातक महिलाएं हैं तो वो अपना राशिफल अपनी राशि से, मतलब जो उनकी राशि है लग्न की राशि, तो उससे अपना राशिफल अवश्य देखें। दोस्तों, सबसे पहली जो राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि के जातकों को देखें जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल तक बहुत अच्छे मतलब संतान सुख के योग बने हुए, पुत्र प्राप्ति के योग बने हुए। अगर आपकी डिलीवरी इन महीनों में होने वाली है तो आपको बहुत अधिक चांसेस हैं कि आपको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। और उसके बाद देखिए नवंबर, दिसंबर, इन महीनों में भी अगर आपकी डिलीवरी होने वाली है तो आपको बहुत अधिक चांसेस हैं कि आपको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। दूसरी जो भाग्यशाली राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लिए देखिए अप्रैल, मई, जून, जुलाई, उसके बाद अगस्त, नवंबर, दिसंबर, इन महीनों में पुत्र प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। इनमें अगर आपकी डिलीवरी होने वाली है तो आपको बहुत अधिक चांसेस हैं कि आपको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। तीसरी जो भाग्यशाली राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए भी देखिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, इन महीनों में बहुत ही श्रेष्ठ पुत्र प्राप्ति के योग बन रहे हैं। और उसके बाद इनको बन रहे हैं अगस्त और सितंबर के महीने में। अगर इन महीनों में अगर आपको मतलब डिलीवरी होने वाली है तो बहुत अधिक चांसेस हैं कि आपको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों, दूसरी अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए देखिए मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई और उसके बाद है नवंबर, दिसंबर के महीने में। इन महीनों में अगर आपकी डिलीवरी होने वाली है तो आपको बहुत अधिक चांसेस हैं कि आपको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। ये राशि के जातक अगर गर्भ धारण करना चाहते हैं, बच्चे के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, तो इन महीनों में बहुत अच्छे योग बने हुए हैं संतान सुख के। दोस्तों, अगली जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि वालों को देखिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, उसके बाद है अगस्त, सितंबर, नवंबर और दिसंबर, इन महीनों में बहुत श्रेष्ठ पुत्र प्राप्ति का योग बना हुआ है।
अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए भी देखिए मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और नवंबर और दिसंबर, इन महीनों में बहुत ही श्रेष्ठ पुत्र प्राप्ति के योग बने हुए हैं। दोस्तों अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए देखिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, इन महीनों में पुत्र प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। उसके बाद बन रहे हैं अगस्त, सितंबर, नवंबर और दिसंबर। इन महीनों में अगर आपकी डिलीवरी होने वाली है या अगर आप संतान के लिए प्लानिंग कर रहे हैं तो बहुत अच्छे योग बने हुए हैं संतान सुख के साथ साथ पुत्र प्राप्ति के। दोस्तों अगली और आखिरी जो भाग्यशाली राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के जातकों को देखें मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त और नवंबर, दिसंबर, इन महीनों में पुत्र प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। इन महीनों में अगर आपकी डिलीवरी होने वाली है तो आपको बहुत अधिक चांसेस है कि आपको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों ये आठ भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं जिनको 2022 में निश्चित ही संतान सुख प्राप्त होगा। साथ ही इनको पुत्र प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। अगर आप देखिए संतान के लिए प्लानिंग कर रहे हैं तो इन महीनों में अगर आप गर्भ धारण करते हैं तो आपको बहुत अधिक चांसेस है कि आपको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।